नमस्कार साथियों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के ऊपर सुबह सुबह गुड न्यूज़ लेकर हाजिर हूँ। साथियों, सीईटी ग्रुप सी भर्ती को पात्रता परीक्षा बनाया जाए यानी कि क्वालिफाई को लेकर बड़ी खुशखबरी आ रही है। इसके अलावा सीईटी रिजल्ट का एक और नया डाटा सामने आया है। अगर आप पूरी इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए अब बड़ी खबर देख लेते हैं, क्यों सीईटी क्वालिफाई की उम्मीद अब और बढ़ गई है। पूरी खबर देखिए साथियों विस्तार से। हरियाणा सरकार के ग्रुप सी पदों के लिए आयोजित सीईटी का रिजल्ट घोषित हो गया है। रिजल्ट में लगभग साढ़े तीन लाख युवा यानी कि साथियों तीन लाख सत्तावन हज़ार युवा पास हुए हैं। हालांकि अभी तक डिटेल रिजल्ट घोषित नहीं हुआ है, मगर एक अनुमान के अनुसार एक लाख बीस हज़ार युवा ऐसे हैं जिनके साठ फीसदी से ज़्यादा अंक हैं, यानी कि साठ परसेंट से ज़्यादा अंक हैं एक लाख बीस हज़ार युवाओं के। जर्नल कैटेगरी में न्यूनतम पचास और आरक्षित श्रेणी में न्यूनतम चालीस फीसदी अंक लेने जरूरी थे। न्यूनतम अंकों के आसपास अंक प्राप्त करने वालों की संख्या ज़्यादा है। अधिकतर पास उम्मीदवार दैनिक सवेरा के माध्यम से मुख्यमंत्री मनोहर लाल से कई बार मांग कर चुके हैं। यानी कि साथियों सीईटी क्वालिफाई की मांग लगातार जारी है और दैनिक सवेरा ही ऐसा न्यूज़पेपर है जो सबसे ज़्यादा आपकी मांग उठा रहा है। न्यूनतम अंक जो पास करने वाले उम्मीदवार हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा मांग करने के बाद ग्रुप सी पदों के लिए सीईटी को एसटेट की तर्ज के ऊपर पात्रता परीक्षा बनाया जाए, ये वो कह रहे हैं। यानी कि जितने भी उम्मीदवार सीईटी में पास हुए उन सभी को ग्रुप सी पदों की भर्ती के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट में बैठने का मौका दिया जाए। कुछ उम्मीदवारों ने जिला स्तर पर प्रशासन को ज्ञापन देकर इस संबंध में मुख्यमंत्री से आग्रह किया था। ये बातें तो साथियों हो गई पुरानी, अब नया अपडेट क्या है वो देखिए। कुछ उम्मीदवारों ने सोशल मीडिया पर भी मुहिम चलाई, लेकिन दैनिक सवेरा ने मुख्यमंत्री मनोहर लाल से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में युवाओं की यह मांग उठाई थी, तब मुख्यमंत्री जी ने अस्वीकार कर दिया था। अब गलियारे में चर्चा यह है कि सरकार ने इस पर गौर किया है, मगर इस संबंध में हाई कोर्ट में केस दायर है। ऐसी चर्चा है कि जब एडवोकेट जनरल से हाई कोर्ट की खंडपीठ हरियाणा सरकार का रुख पूछेगी तो शायद वो कड़ा स्टैंड ना लें, यानी कि वो अगर कड़ा स्टैंड ना लेते हैं तो इसके ऊपर युवाओं के पक्ष में फैसला जाने का भी ज़्यादा ही साथियों संभावना जताई जा रही है। क्यों? ये उदाहरण देकर भी बताया गया है कि हाई कोर्ट पर ही छोड़ दिया जाएगा कि आप जो भी निर्णय लेंगे उसी के ऊपर सरकार काम करेगी। इस तरह पहले एक निर्णय हो चुका है।
2013 में एसटेट पास करने वाले जेबीटी उम्मीदवारों के लिए ऐसा ही निर्णय हुआ था। जो एजी साहब ने कहा था जब हाई कोर्ट से कि सरकार के पास पद हैं, अगर हाई कोर्ट फैसला देंगे तो इन उम्मीदवारों को एडजस्ट किया जा सकता है। अगर ऐसा ही फैसला यानी कि एजी साहब अपना रुख ऐसा ही सीईटी वाले केस में भी रखते हैं तो सीईटी उम्मीदवारों की निगाहें अब हाई कोर्ट पर टिकी हुई हैं और उनकी मांग तो फिलहाल सीएम साहब से ही है कि अगर सरकार इस पर पुनर्विचार कर पात्रता परीक्षा बना दे तो युवाओं के लिए कोर्ट का इंतज़ार करना ही ना पड़े, तुरंत आगे की भर्ती की प्रक्रिया भी शुरू हो जाए। लेकिन फ़िलहाल ऐसा होता नहीं दिखाई दे रहा। फिलहाल कोर्ट से ही आपका डिसीजन आने की उम्मीद है। और इस न्यूज़ में उदाहरण देकर भी बताया गया है कि 2013 एस्टेट वाले केस में जब रुख कड़ा नहीं अपनाया गया था तो कोर्ट ने उम्मीदवारों के पक्ष में फैसला दिया था। अगर ऐसा सीईटी में भी होता है तो आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो सकता है। साथियों, आपको बार बार बता रहे हैं, अभी तक आपका एग्ज़ाम सीईटी है वो क्वालिफाई नहीं हुआ है। हो सकता है ऐसी संभावनाएं आ रही हैं, लेकिन हुआ नहीं है अभी तक। काफ़ी साथी सोच रहे हैं कि क्वालिफाई हो गया, अभी तक नहीं हुआ है। अगर क्वालिफाई होता है तो तुरंत आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी जाएगी। और नया डाटा ये आया कि एक लाख बीस हज़ार युवा ऐसे हैं जिनके साठ फीसदी से ज़्यादा अंक बताए जा रहे हैं। तो ऐसे ही और भर्तियों से रिलेटेड भी अगर कोई अपडेट आता है तो वो भी आपके साथ तुरंत शेयर किया जाएगा। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।